क्या अभी शेक को कॉपी कर रहे हैं एल्विश यादव एल्विश की व्लॉग से हुआ खुला साथ विल क्या है पूरी खबर आएए चांते हैं इस रिपोर्ट में एल्विश यादव को बिग बॉटी टी के सीजन टू में देखा क्या था इस शो के एल्विश विनर भी थे शो में एल्विश ने वाइल्ड कार्ड के तौर पर एंट्री की थी और उन्हें खूप पहचान मिली थी शो से निकलने के बाद एल्विश की पॉपुलारिटी भी साथ में आसमान पे हैं एल्विश रो कुछ भी करते हैं फैंस उनके बारे में जादा से जादा जानना चाहते हैं एल्विश की बॉंडिंग मनीशा के साथ काफी अच्छी नजर आ रही थी बिग बॉस की घर में और वही अभिशेक के साथ दी एल्विश का भाई चारा देखने को मिल रहा था अब अक्सर ही एल्विश और अभिशेक को लेकर कॉम्पिटीशन चलती रहती है जहां शो के विनर एल्विश बने थे वही रनर अभिशेक रहे थे इन दोनों को लेकर अक्सर सोशल मीडिया पर ये क्यास लगते रहते हैं कि कौन आके है कौन पीछे है किसकी ज़ादा फैन फॉल्विश है किसकी कम है कौन ज़ादा फेमस हो रहा है कौन अच्छे काम कर रहा है तो इस तरीके की बातें अक्सर इन दोनों को लेकर होती रहती वहीं अब ऐसा कुछ अलविश के ब्लॉग में पता चला है जिससे लग रहा है कि शायद अलविश भी अब अभिशेक को कॉपी कर रहे हैं दरसल हुआ यूँ कि अभिशेक मलहान का एक घर बन रहा है जिसे लेकर अभिशेक की फैमली काफी एकसाइटेड है और वो अकसर दिखाते भी रहते हैं अपने घर को व्लॉग में और बताते भी हैं कि उनका ये जो घर है उनका ड्रीम हाउस है उसके लिए उन्होंने 25 करोड रुपे लगाए हैं और ये ड्रीम हाउस चल्द बन कर त्यार भी हो जाएगा वहीं एलविश का भी घर बन रहा है गुडगाओं में ही और एलविश भी अपने घर को व्लॉग में दिखाते नजर आये थें वहीं अब रिसेंटली एक व्लॉग एलविश ने डाला है जिसमें वो अपने घर की कीमत बताते नजर आ रहे हैं एलविश ने कभी भी अपने घर की कीमत नहीं बताई और हाँ उन्होंने एक सिंपल होम टूर जरूर दिया था पर इस बार एलविश ने जाकर वहाँ जो काम कर रहे हैं जो मजदूर हैं जो घर का इंटीर कर रहे हैं उन लोगों से पूछना शुरू कर दिया कि कितने का घ अरीम हाउस बन रहा है जिस पर उन्होंने खूब पैसा बहाया तो वहीं अब एलविश ने भी अपने घर की कीमत बतानी शुरू करती और वो भी अभिशेक की घर से डबल कीमत की 50 करोर का भाई हमारा तो 50 करोर का घर है बिलकि आपको लगता है क्या वाक्ति एलविश को अ आपवड़ और रहा है